नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित और स्वागत करता हूं इस वीडियो सीरीज़ में जहां हम डिस्कशन कर रहे हैं Computer Networks में। और आज की इस वीडियो से बात शुरू करते हैं दोस्तों टोपोलॉजी की। Physical topology, नेटवर्क topology एक बड़ा इंपॉर्टेंट आइडिया है, खासकर यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में या इन जनरल जब भी कहीं नेटवर्क पे डिस्कशन होता है तो हो ना हो कभी ना कभी टोपोलॉजीज की बात ज़रूर आती है। टोपोलॉजी का क्या मतलब है, क्या आइडिया है, और स्टार्टिंग करेंगे Mesh Topology से। तो सबसे पहले एक बार समझते हैं टोपोलॉजी क्या है। देखिए मैं क्या लिखता हूँ, टोपोलॉजी और physical topology, I am sorry, तो यहाँ मैं लिखता हूँ refers to the way in which the network is laid out physically. Computers का किस तरह से आप फिजिकल रियल वर्ल्ड में अरेंजमेंट कर रहे हैं, this is called topology. Topology of a network is geometric representation of a relationship of all the links and the linking device to one another. यानी कि किस तरह से ज्योमेट्री के हिसाब से अरेंज कर रहे हैं। अगर मैं एक एग्जांपल देके आपको बताऊँ ना, लुक एट this, यहाँ पर एक तरह का पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन आपको नज़र आ रहा है यहाँ पर। हालांकि आगे भी ये सब हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। यहाँ पर आपको बस कनेक्शन नज़र आ रहा है, रिंग, और ये अलग-अलग तरह के आइडियाज़ हो सकते हैं। सर यही आइडियाज़ क्यों? देखिए रियलिटी में तो मोस्ट ऑफ द टाइम जो हम आइडिया यूज़ कर रहे हैं that is called hybrid. Hybrid मतलब based on the requirement, based on the logic, आप जिस तरह से अपने हिसाब से भी चेंज करना चाहे कर सकते हैं। बट कुछ जो, अ, एक तरह से बोलना चाहिए जो स्टैंडर्ड केसेस हैं, है ना, उनको एक बार हम स्टडी करेंगे ये समझने के लिए कि क्या फंडामेंटल तरीके होते हैं अरेंजमेंट के। इस बात को ऐसे ही समझिए, जैसे उदाहरण के लिए Data Structures हम पढ़ते हैं तो वहाँ पे कुछ स्टैंडर्ड Data Structures आपको पढ़ाए जाते हैं। एरे है, लिंक लिस्ट है, स्टैक है, क्यू है। बट जो थ्योरेटिकल Data Structures आपको पढ़ाए जा रहे हैं, क्या इंडस्ट्री में रियल टाइम इंप्लीमेंटेशन में एग्जैक्टली वैसे ही आपको यूज़ करना है? नहीं, अपनी ज़रूरत के हिसाब से, अपनी समझ के हिसाब से आपको उसको चेंज करना और करना भी चाहिए, है ना। ठीक उसी तरह मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि जब आप रियल वर्ल्ड में जाके देखेंगे तो एग्जैक्टली रिंग या बस या ये सब नज़र आएगा, लेकिन यहाँ ये सब आइडिया पढ़ने के बाद एक फंडामेंटल लॉजिक आपके दिमाग में ज़रूर, अ, क्लियर होगा कि डिवाइसेस को हम कनेक्ट कैसे करते हैं। एक बात मैं यहाँ पे और क्लियर कर दूँ, जैसे हमने समझा ये आगे जाके स्टडी करेंगे, ये जो कनेक्शंस हैं ये फिजिकल भी हो सकते हैं, यानी कि वायर्ड भी हो सकते हैं, वायरलेस भी हो सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पर एक रिंग की तरह एक सर्किल में नज़र आ रहा है कि बहुत सारे कंप्यूटर्स को हमने यहाँ पर कनेक्ट किया हुआ है। तो अब यहाँ पर आपको एक बात समझनी होगी कि ज़रूरी नहीं है कि ये वायर्ड कनेक्शन ही हो, ये वायरलेस भी हो सकता है, लेकिन फिर भी वायरलेस के बाद भी हम ये मान के चलेंगे कि इनके बीच में फिजिकल नहीं, एक लॉजिकल लिंक एग्जिस्ट कर रहा है, है ना। तो ये एक बेसिक आइडिया हुआ, आ, टोपोलॉजी का। अब रियलिटी में किस तरह से हम इनको कनेक्ट कर सकते हैं, एक एक करके बात करता हूँ। जो सबसे इंपॉर्टेंट पहली टोपोलॉजी है that is called mesh topology.
एक तरह का जाल। अगर ग्राफ थ्योरी की आपको अंडरस्टैंडिंग है तो मैं इसको कंप्लीट ग्राफ भी बोल सकता हूँ। इससे सिंपल आइडिया नहीं हो सकता लॉजिकली। तो हम क्या मान के चल रहे हैं कि जितने भी कंप्यूटर्स हमारे पास है, अच्छा डायग्राम में ज़रूर कंप्यूटर नज़र आ रहा है, बट जैसा मैं पहले डिस्कशन कर चुका हूँ, ये कंप्यूटर हो सकता है, कोई और डिजिटल डिवाइस हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो जब हम किस तरह से अरेंज करें, हमारे ग्रुप में, हमारे नेटवर्क में जितने भी नोड्स हैं, जितने भी डिजिटल डिवाइसेस हैं, जब हर डिवाइस दूसरे डिवाइस से डायरेक्टली कनेक्टेड हो, टेंशन ही नहीं ले रहा भाई, जहां ज़रूरत है वहीं एक नया वायर लगा दे रहा है, है ना। कंप्लीट ग्राफ यानी कि जहां पे हर नोड हर नोड से कनेक्टेड हो, इसको हम बोलते हैं Mesh Topology. तो जैसे लिखता है in mesh topology every device has a dedicated point to point link to every other device. Her device से बाकी हर डिवाइस पे dedicated point to point link होगा। अब टोटल नंबर ऑफ लिंक कितने होंगे? इतनी सिंपल, इतना सिंपल फार्मूला पता नहीं कितनी बार पूछा जाता है। देखिए बड़ी साधारण सी बात है। मान लीजिए अगर total number of devices let me से यहाँ पर एन है, जिसमें से एक आप खुद खुद हुए, तो कितने बचे यहाँ पर? बचे एन माइनस वन। बहुत सिंपल सी बात है। तो टोटल डिवाइस है एन, एक डिवाइस ये है, कितने बचे एन माइनस वन। तो अब आप मुझे बताएं हर डिवाइस कितने लोगों से कनेक्ट होगा? So every device will be connected to n minus one computers, n minus one nodes. Overall कितने नोड्स हैं? ओवरऑल एन नोड्स हैं। तो I can say n into n minus one. लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा मॉडिफिकेशन क्या चाहिए, किसी भी लिंक को, किसी भी कनेक्शन को मैं इस आइडिया के हिसाब से कितनी बार काउंट कर रहा हूँ? दो बार, बिकॉज इस कंप्यूटर के लिए भी कर लिया और इसके लिए भी कर लिया। तो अगर एग्जैक्ट आंसर चाहिए तो that must be divided by two. So n into n minus one by two is the number of different links और different connections required in order to implement this mesh topology. अब एक मिनट रुक के सोचिए कि अगर इस तरह से हम इम्प्लीमेंट करेंगे तो क्या-क्या एडवांटेज होगा और क्या-क्या डिसएडवांटेज होगा। तो चलिए एक एक करके बात करता हूँ। सबसे पहला, ऑब्वियसली जो ट्रैफिक का प्रॉब्लम है वो तो प्रॉब्लम होगा कि नहीं होगा? यार हर डिवाइस से हर डिवाइस का डायरेक्ट कनेक्शन है, तो यहाँ पे क्या शेयरिंग का कोई आइडिया है? जी नहीं। तो अगर आपके घर से आपको जहाँ जहाँ जाना है, आपके कॉलेज, आपके रिलेटिव्स, बाबू सोना, जहाँ भी आप जाना चाहते हैं, जाया करते हैं, अगर हर किसी के लिए आपको एक पर्सनल रोड दे दी जाए तो ट्रैफिक का कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज हो सकता है। अब अगेन एक बात यहीं पे बोल रहा हूँ, ऐसा कभी नहीं सोचते हम कंप्यूटर साइंस में ना, या मीन कहीं पर भी कि ये चीज़ बेस्ट है या ये चीज़ वर्स है। हर चीज़ के कुछ एडवांटेज कुछ डिसएडवांटेज होता है। तो अब समझ में क्या आता है, कहाँ पे इस्तेमाल करें भाई Mesh Topology का? वहाँ पर जहाँ नंबर ऑफ नोड्स कम हो लेकिन ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हो, है ना। मान लीजिए कुछ बहुत हैवी डेटा सेंटर्स हैं इंडिया के अंदर, चार ही डेटा सेंटर हैं, उनको आपस में कनेक्ट करना है <clears throat> तो समझ आता है कि अब उसको यार Mesh Topology से कनेक्ट करो, क्योंकि गिनती के चार ही हैं लेकिन ट्रांसमिशन बहुत ज़्यादा होगा, ट्रैफिक प्रॉब्लम ना हो, इसकी वजह से हर किसी के बीच में डायरेक्ट लिंक होना चाहिए, ऐसा कुछ रोबस्ट। सही बात है, क्यों? बिकॉज अगर किसी भी डिवाइस में या एक आध कनेक्शन चला भी जाए, फॉर एग्जाम्पल <coughs> यहाँ देखिए, अगर ये कनेक्शन ब्रेक हो जाए तो भी बहुत सारे रास्ते हो सकते हैं, मैं किसी और तरीके से इस डिवाइस तक पहुँच ही जाऊँगा। यस और नो? तो रोबस्ट तो है, सही बात है, जल्दी से ये कहीं जाने वाला नहीं। प्राइवेसी बिल्कुल सही बात है, वो क्यों? बिकॉज शेयर्ड नहीं है, या जैसा आप देख रहे हैं डेडिकेटेड लिंक है, तो क्या कोई और स्टेशन ये सुन सकता है कि ये दोनों स्टेशन आपस में क्या बात कर रहे हैं? बिल्कुल नहीं सुन सकता। तो प्राइवेसी यहाँ पर होने वाली है। And file identification and find fault isolation is easy. ये हालांकि ज़्यादातर पॉइंट आप और अच्छे से तब समझ पाएंगे जब आने वाली टोपोलॉजीज भी आप स्टडी कर लेंगे, बट ये पॉइंट भी बड़ा सिंपल हुआ। वो क्यों? बिकॉज अगर मान लीजिए फॉल्ट हुआ, फॉल्ट आइडेंटिफाई करना बड़ा आसान होगा। अगर कंप्यूटर वन कंप्यूटर नंबर फोर से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा, सो ऑब्वियसली जो उन दोनों के बीच में लिंक है उसी में हंड्रेड परसेंट कोई ना कोई प्रॉब्लम है, इसके अलावा और कोई प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती, इजंट इट? तो बहुत सारे एडवांटेज है। आप सोच रहे सर इतना एडवांटेज है तो हर बार इसी को यूज़ करें ना, नहीं। अब Mesh Topology का तो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है installation and reconnection is difficult. Can you imagine n into n minus one, यानी कि ये लगभग लगभग जा रहा है एन स्क्वायर के कॉस्ट में। अगर एक छोटा सा स्टार्टअप भी हो जिसमें हंड्रेड कंप्यूटर्स हो, ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो अगर हंड्रेड कंप्यूटर, तो फॉर्मूला कहता है hundred into ninety nine divide by two, ये लगभग लगभग मान लीजिए हंड्रेड इंटू लग, <clears throat> अगर अंदाजन टेन थाउजेंड डिवाइड बाय टू मान लूँ, लगभग फाइव थाउजेंड कनेक्शन कनेक्ट करने पड़ेंगे, जो कि प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल हो जाता है। तो इसका मतलब इसका कॉस्टिंग इतना ज़्यादा, इंप्लीमेंटेशन इतना डिफिकल्ट है कि बड़े नेटवर्क्स में आप इसका कतई इस्तेमाल नहीं करेंगे। दूसरी चीज़ शेयर बल्क, अगेन वायरिंग का जो मैं प्रॉब्लम बता रहा हूँ, इतने सारे वायर्स आप कैसे मैनेज करेंगे, पॉसिबल नहीं हो पाएगा। एक्सपेंसिव, ऑब्वियसली इतने सारे वायर्स इंप्लीमेंट करना अलग बात है, उसकी कॉस्टिंग भी बहुत ज़्यादा हो जाएगी। इवन मेरे स्टूडियो के अंदर, पूरे ऑफिस के अंदर कम से कम पंद्रह कंप्यूटर तो होंगे। मैं भी अगर इम्प्लीमेंट करना चाहूँ तो fifteen into fourteen divide by two, now that will be seven, तो fifteen into seven will be one hundred five. इतने सारे वायर्स मैनेज करना, उनकी कॉस्टिंग देखना, ये एक मुश्किल टास्क हो सकता है। तो conclusion of the story, topology का तो बेसिक आइडिया आपको समझ आया, बट Mesh Topology कहाँ इस्तेमाल करना है, जहाँ पर सिक्योरिटी चाहिए हो, जहाँ पर नंबर ऑफ नोड्स जो हैं वो कम हो सिस्टम के अंदर, पूरे जो हमारा नेटवर्क है उसके अंदर, और डायरेक्ट कनेक्शन करना इतना मुश्किल आपको ना नजर आ रहा हो, वहाँ Mesh Topology इस्तेमाल की जा सकती है। आने वाली वीडियोस में जो फर्दर टोपोलॉजीज हैं, रिंग कैसे काम करता है, बस कैसे काम करता है, उनके क्या एडवांटेज क्या डिसएडवांटेज हैं, उन सबको भी एनालाइज करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट लिखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.
University exams, GATE, NET या अदर एग्जामिनेशंस में अगर सच में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो KnowledgeGATE के डिफरेंट कोर्सेज को एक्सेस करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से हमारी ऐप डाउनलोड करिए।